आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस जूम वेबिनार के अंदर। और लीडर्स, आज का जो हमारा टॉपिक रहने जा रहा है वो बेसिकली है नेटवर्क मार्केटिंग में जो बेस्ट स्किल है वो कौन सा होता है। जी हाँ दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि नेटवर्क मार्केटिंग में जो सबसे बेस्ट स्किल जिसको माना जाता है, सबसे जो तेज हथियार है वो किसको माना जाता है? डेफिनेटली लीडरशिप स्किल को। जी हाँ दोस्तों, जो लीडरशिप स्किल है ये सबसे बेहतरीन हथियार जो है इसको माना जाता है। तो जैसे कि अब लीडरशिप स्किल में क्या होता है, जैसे कि स्पीकिंग हो गया, लर्निंग हो गया, ऑब्जेक्शन हैंडलिंग हो गया, ट्रेनिंग हो गया, ये जितने भी पार्ट है ये सभी के सभी लीडरशिप स्किल के अंदर आते हैं, राइट। तो यहाँ पे हमें अब इन चीजों के ऊपर हम यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे लीडरशिप स्किल के ऊपर बेसिकली। अब बात करते हैं लीडरशिप स्किल के बारे में। तो दोस्तों जो लीडरशिप स्किल है, जैसे कि स्पीकिंग है, अब स्पीकिंग में हमें बोलना क्या है बेसिकली। अगर हम लीडरशिप स्किल की बात कर रहे हैं, स्पीकिंग की स्पेशली बात कर रहे हैं, तो हमें बेसिकली क्या बोलना है कंपनी का प्रोफाइल के बारे में, प्रोडक्ट के बारे में, प्लान के बारे में, यानी कि किस चीज के बारे में हमें कुछ बोलना है, राइट। तो क्या-क्या चीजों के बारे में हम बोल सकते होते हैं। तो ये कुछ चीजें जो है इसमें निकल के आती है कि इन चीजों के ऊपर हम यहाँ पे बात कर सकते होते हैं। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है, how to speak with confidence, यानी कि हम अगर हम बात कर रहे हैं तो क्या हम जो बात कर रहे हैं वो कॉन्फिडेंस के साथ बात कर रहे हैं। नॉलेज होना ना होना अलग बात है, लेकिन जो हम बात कर रहे हैं क्या वो बात हम कॉन्फिडेंस के साथ कर रहे हैं? That is very very important. Check कीजिए कहाँ पे कमी रह रही है, कहाँ पे कमी आ रही है, क्या हम जो भी बात कर रहे हैं वो विद कॉन्फिडेंस कर पा रहे हैं। इस चीज के ऊपर हमें ध्यान देने की जरूरत है, राइट। लेकिन कैसे, अगर हम कोई भी बात कर रहे हैं तो वो कॉन्फिडेंस के साथ होनी चाहिए, लेकिन वो हम कैसे कर सकते हैं, कॉन्फिडेंस के साथ बात कैसे कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, जो नया डिस्ट्रीब्यूटर होता है वो लोगों के सामने बोलने में उसको डर लगता है, एक स्टेज फियर होता है कि लोगों के सामने मैं कैसे बोलूंगा। दस लोग हैं, पंद्रह लोग हैं, बीस लोग हैं, पचास लोग हैं, सौ लोग हैं, उनके सामने मैं कैसे बोलूंगा। यानी कि लोगों के सामने बोलने में हिचकिचाहट होती है, डर कह सकते हैं उसे, स्टेज फियर कह सकते हैं उसे। यानी कि ये सभी जो चीजें हैं वो जो नया पर्सन आता है, क्योंकि कभी ऐसे बात नहीं किया है, अब इस सिचुएशन से हमें कैसे निकलना है, how to handle this situation. अब इस सिचुएशन को हम कैसे हैंडल कर सकते हैं, इसके बारे में जानेंगे। दोस्तों, या तो अपने घर पे, या तो अकेले में या अपनी फैमिली मेंबर के साथ में उनको प्रोडक्ट प्लान प्रोफाइल शेयर कीजिए, चाहे अकेले को शेयर कीजिए, बोर्ड है, मार्कर है, कॉपी है, पेन है या डायरी पे, कहीं पे भी प्रोडक्ट प्लान प्रोफाइल को शेयर कीजिए, उनके साथ बात कीजिए, उनको समझाइए, क्योंकि जब आप दूसरों को समझाएंगे, आप दूसरों को तभी समझा पाएंगे जब आपको नॉलेज होगी, राइट। तो कोशिश कीजिए अपनी टीम से ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये प्रैक्टिस करवाइए कि भाई साहब देखिए काम तो करना पड़ेगा, राइट। तो अब ये चीज बताइए कि हमें काम करना है और इस तरीके से जो काम है वो हम यहाँ पे करेंगे ही करेंगे। उनको घर पे या एक स्मॉल वीडियोस जो होती है प्रोडक्ट प्लान प्रोफाइल की, वो बनवाना शुरू कीजिए और खुद बनाइए। मोबाइल सबके पास मौजूद है, राइट। तो अब आप घर पे वीडियो बना सकते हैं। जब आप घर पे वीडियो बनाएंगे, वीडियो बनाने के बाद चेक करेंगे, आपको पता चलेगा कि मैं कहां कहां पे गलती कर रहा हूं। आपको पता चलेगा कि मेरी गलती कहां पे है, बोलने में गलती है, आ, कुछ जो वर्ड है उनमें गलती आ रही है, कॉन्फिडेंस में गलती लग रही है, किस चीज में गलती लग रही है, आपको इसके बारे में पता चलेगा कि बेसिकली जो गलती है वो कहां कहां पे हो रही है, राइट। अब इसके लिए दोस्तों जो टेस्टिमनीज होती है, यानी कि जो हम वीडियो बना रहे हैं, जो प्रोडक्ट से हमें रिजल्ट आ रहे हैं, जो लोगों की जिंदगियां चेंज हो रही है, तो बेसिकली ये क्या है, ये टेस्टिमनीज होती है। और जो टेस्टिमनीज होती है ये बेस्ट टूल होता है अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, राइट। तो टेस्टिमनीज बनवाइए, टेस्टिमनीज खुद बनाइए, अपनी वीडियोस बनाइए, क्योंकि जब तक वीडियो नहीं बनाएंगे my dear friend कोई बेनिफिट होने वाला नहीं है, राइट। टेस्टिमनीज जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल होता है। ये कभी भी कभी भी कहीं भी किसी को भी मिल रहे हैं, प्रोडक्ट प्लान प्रोफाइल एक वीडियो बनाइए। आप किसी पर्सन से मिल रहे हैं, किसी से बात कर रहे हैं, राइट। कोई पर, आप कोई आपके स्टॉक पॉइंट पे आया है, आपने किसी को एक सिंगल प्रोडक्ट दिया है, एक प्लान दिखाया है, कुछ भी किया है, उसका एक छोटा सा वीडियो बनाइए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कहीं पे भी प्रोडक्ट का वीडियो बना लीजिए, प्लान का बना लीजिए, प्रोफाइल का बना लीजिए, एक बार बना के तो देखिए। हम लोग ये काम करते ही नहीं है, दिक्कत यहाँ पे है।
काम नहीं करेंगे, यहाँ तक नहीं पहुँचेंगे, आगे तक नहीं जा पाएँगे। क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग के तौर तरीके जो है वो बदल चुके हैं। पुराने तौर तरीकों को छोड़ दीजिए, बहुत समय लगता है, राइट। नए तौर तरीके आपके टारगेट को अचीव करने में आपकी हेल्प करते हैं, क्योंकि नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है। आजकल सभी लोग नेट पे मौजूद है, सोशल मीडिया पे मौजूद है, उसका इस्तेमाल कीजिए, अपने आप को दिखाइए, अपनी मार्केटिंग खुद कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों, अगर आपकी टीम में 10 डिस्ट्रीब्यूटर हैं तो 10 वीडियोस बनाइए। हर एक पर्सन की 10-10 वीडियोस होनी चाहिए। कोशिश कीजिए, चाहे प्रोडक्ट पे, प्रोफाइल पे, प्लान पे, जो भी चीज उनको अच्छी लगती है उसके ऊपर एक वीडियो बनाइए। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब आप वीडियो बनाते हैं तो ये आपके कॉन्फिडेंस लेवल को बूस्ट करता है। जब भी आप वीडियो बनाएँगे ये आपके कॉन्फिडेंस लेवल को ऊपर तक लेके जाता है, क्योंकि आपको पता चलता है जब आप वीडियो बनाते हैं यानी कि आप बोलते हैं। जब आप बोलेंगे आपको पता चलेगा कि मैं कहाँ पे गलती कर रहा हूं। हमें सारी जिंदगी क्या लगता है, हमें ये लगता है कि यार बोलना ही तो है, लीडर बोल ही तो रहा है, हम भी बोल लेंगे, कौन सी बड़ी बात है। दोस्तों, किसी को तैरता हुआ देखने से आप तैरना नहीं सीख जाते हैं। जब आप नदी में छलांग लगाएँगे तब पता चलेगा पानी कितना गहरा होता है, डूब जाएँगे, राइट। तैरना सीखिए, पहले कम पानी में तैरना सीखिए, तभी आप और ज्यादा गहरे पानी में तैरना सीख पाएँगे। दूर से देखते हुए तैराकी नहीं आती है, हम तैरना सीख नहीं जाते हैं। हम कहते हैं लीडर बोल रहा है हम भी बोल लेंगे। नो my dear friend, ये सबसे बड़ी भूल होती है हमारी कि लीडर कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा है हम भी बोल पाएँगे। नहीं, लोगों को समझाना बहुत मुश्किल होता है। लोगों को बात, आपके सामने दस लोग बैठे हैं, सबके अपने अपने विचार हैं। आपको क्या लगता है दस लोगों को आप सबके विचारों से आपकी बातें मेल खा पाएँगी? नहीं। लेकिन वो सिचुएशन आपको हैंडल करना तभी आएगा जब आप स्टेज पे आके बोलेंगे, बात करेंगे, तब आपको पता चलेगा कि लोगों के विचार क्या क्या है। आपने अपने विचार उनको समझाने हैं, उनको बताने हैं कि हम ये काम कर रहे हैं, आपको भी ये काम करना चाहिए। सब अपने अपने विचार लेके बैठे हुए हैं, राइट। तो ये काम कैसे होगा? जब आप प्रैक्टिस करेंगे।
जब आप थोड़े से कम पानी में तैरना सीखेंगे, जब आप घर पे प्रैक्टिस करेंगे, अपनी बातों को पहले खुद देखेंगे कि यार जो बात मैं, मुझे इतनी आसान लग रही थी बोलनी, तो क्या वो इतनी आसान है? नहीं, वो इतनी आसान नहीं होती है जितना दूसरों को देख के लगता है कि हाँ ये जो काम है ये हो जाएगा। नो my dear friend, यहीं पे हम लोग सबसे बड़ी भूल कर जाते हैं। चेक कीजिए टीम कहाँ तक खड़ी है, राइट। और जब हम वीडियो बना रहे होते हैं, चलिए अब हम आपको और भी आसान कर देते हैं। जब हम वीडियो बना रहे होते हैं तो हमें क्या कुछ बोलना पड़ेगा, हमें क्या कुछ बोलना चाहिए, इसके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों कोई भी चीज जो आपको कंफर्टेबल लगे, सबसे पहले स्क्रिप्ट बनाइए। आपने क्या बोलना है, आपने प्रोडक्ट के बारे में बोलना है, प्लान के बारे में बोलना है, प्रोफाइल के बारे में बोलना है, जिस भी चीज के बारे में बोलना है, पहले उसकी एक छोटी सी स्क्रिप्ट बना लीजिए, लिख लीजिए डायरी के ऊपर, कॉपी के ऊपर। फिर पांच से दस बार उसकी प्रैक्टिस कीजिए, पांच से दस बार प्रैक्टिस कीजिए उसकी कि क्या आपने लिखा है, राइट। फिर उसका एक वीडियो बनाइए। जब आप वीडियो बनाएंगे फिर उसको चेक कीजिए कि वीडियो कैसा बना है, अच्छा बना है, कैसा बना है, आपको पता चलेगा। और अगर आपको लग रहा है किसी चीज में कोई गलती लग रही है, आपको लग रहा है कि ये जो चीज है ये ठीक तरीके से नहीं बोला गया है, दोबारा से वीडियो शूट कर लीजिए, कौन मना कर रहा है। लेकिन अगर हम इसको प्रॉपर तरीके से करेंगे तभी ये जो चीजें हैं वो पॉसिबल हो पाएंगी। तो दोस्तों वीडियो जरूर बनाइए, राइट। क्या ये चीजें पॉसिबल है, इसके ऊपर ध्यान देने की जरूरत है। और दोस्तों अब अगर आपके दस डिस्ट्रीब्यूटर दस डिफरेंट प्रोडक्ट के ऊपर वीडियो बना लेते हैं, तो सोच के देखिए जब आप इन वीडियो को सर्कुलेट करेंगे अपने कॉन्टैक्ट्स में, तो कहां तक आपका ये जो वीडियो है वो फैलना शुरू हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, जब आप स्क्रिप्ट बना रहे होते हैं, जब आप स्क्रिप्ट बनाएंगे तो सबसे पहले उसमें क्या बोल सकते हैं, मेरा नाम क्या है। तो जैसे कि आप वीडियो शुरू करेंगे तो सबसे पहले स्टार्टिंग, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम नरेंद्र सिंह है और मैं Keva काइपो इंडस्ट्री से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, राइट। ये आपका स्टार्टिंग हो गया है। उसके बाद सेंटर में आपने जो चीज के बारे में बताना है उस चीज के बारे में बता सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने Keva सिल्वर प्लस यूज किया था, मेरे को ये प्रॉब्लम थी, या मैंने इनको यूज करवाया था, अपने घर पे यूज किया था, जो प्रॉब्लम थी वो दूर हो चुकी है, राइट। और उसके बाद एंडिंग, तो दोस्तों अगर आप भी ऐसा रिजल्ट लेना चाहते हैं तो आप भी Keva सिल्वर प्लस यूज कर सकते हैं और मेरे को इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। That's it.
तीस सेकंड का, चालीस सेकंड का वीडियो, एक छोटा वीडियो जो व्हाट्सएप पे सर्कुलेट हो सके। अब इसमें क्या मुश्किल है? इसमें क्या चीज़ मुश्किल है? आपकी टीम में बीस लोग हैं, तीस लोग हैं, पचास लोग हैं, सौ लोग हैं। अगर सभी दो दो, तीन तीन, पाँच पाँच, दस दस वीडियो डेली बना ले, डेली बना ले, आप जानते हैं आपका बिज़नेस कहाँ तक ग्रो हो सकता है? नहीं, हम ये काम करते ही नहीं है। My dear friend, आज की डेट में पूरी दुनिया सोशल मीडिया पे हर किसी के हाथ में मोबाइल है। आप भी अभी अपने हाथ में मोबाइल पकड़े हुए हैं, अभी भी सुबह से लेके शाम तक हाथ में मोबाइल रहता है। चौदह से लेके सोलह घंटे तक हमारे हाथ में मोबाइल रहता है। मोबाइल के बिना घर से बाहर नहीं निकलते हैं। आजकल तो वॉशरूम में भी मोबाइल लेके जाते हैं। तो यानी कि आप हर समय लोगों के साथ कांटेक्ट में रह सकते हैं, लेकिन क्या हम रहना चाहते हैं? अरे वीडियो बनाइए, लोग आपको देखेंगे, लोग देखेंगे, लोग फ्री बैठे हैं, वो फ्री बैठे हैं, उनको दिखाइए, अपने आप को दिखाइए। लोग क्यों नहीं देखेंगे? लोग आएँगे, आपको देखेंगे और आपके साथ जुड़ेंगे भी, राइट? क्योंकि दोस्तों लोगों को रिजल्ट चाहिए, लोग रिजल्ट चाहते हैं, और अगर आपकी वीडियो उनकी प्रॉब्लम से मेल खाती है तो 15 से 20 परसेंट चांस होते हैं कि वो लोग आपको कांटेक्ट करेंगे। आपने एक वीडियो बनाई, 100 लोगों के पास वो वीडियो पहुँच गई, 100 में से 15-20 लोग अगर आपको कांटेक्ट करेंगे, कम होते हैं क्या? कम होते हैं। 15-20 भी छोड़िए, 10% भी कम है। और वीडियो तो इतनी जल्दी सर्कुलेट होता है, एक बार व्हाट्सएप में डालेंगे कितनी जल्दी वीडियो सर्कुलेट होगा, और किसी न किसी को आपकी जो प्रॉब्लम से आपको रिलेट करते हुए मिल जाएँगे, तो आपके साथ कांटेक्ट करेंगे कि नहीं करेंगे? हंड्रेड परसेंट करेंगे। तो my dear friend, videos बनाइए, टेस्टिमनीज बनाइए, यही चीज आपके अंदर लीडरशिप स्किल को डेवलप करेगी, आपको बोलना सिखाएगी कि बोलते कैसे हैं, काम कैसे करते हैं, टीम को हैंडल कैसे करते हैं, ट्रेनिंग कैसे देते हैं। ये सभी चीजें आपको, यही जो चीज है वो आपको यहाँ पे बताएगी, राइट? फॉर एग्जाम्पल, अब एक एग्जाम्पल लीजिए, अगर कोई पर्सन बीमार होता है या अगर कोई विमेन प्रेग्नेंट होती है या जब भी आप कोई गाड़ी लेने जाते हैं तो आप कैसे डिसाइड करते हैं कि आपको कहाँ पे जाना चाहिए? सोच के देखिए, अगर आप कभी बीमार होते हैं तो किस डॉक्टर के पास जाना है, आप कैसे डिसाइड करेंगे? अगर कोई फीमेल प्रेग्नेंट होती है तो उसके घर वाले या वो कैसे डिसाइड करती है कि मेरे को किस डॉक्टर के पास जाना है? अगर आप कोई गाड़ी लेते हैं या लेना चाहते हैं तो आप कैसे डिसाइड करेंगे कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी है? ये डिसीज़न आप कैसे लेते हैं? मैं बताता हूँ दोस्तों, सिंपल सी चीज़ है, जिस डॉक्टर के बारे में हमने अपने फ्रेंड से, कोलीग से, पड़ोसियों से सबसे ज़्यादा सुना होगा, हम उसी के पास जाएँगे, क्योंकि उन्होंने उससे रिज़ल्ट लिए हैं, उन्होंने उससे रिज़ल्ट लिए हैं। अब मान लीजिए मेरे आ, मेरा मुझे मेरा दोस्त मिलता है, राइट, वो मेरे को बताता है कि मेरे घर पे ऐसे करके मेरे मदर को या फादर को हार्ट की प्रॉब्लम थी, तो हम अपने जो शहर में ये जो हार्ट के जो डॉक्टर है, राइट, कार्डियक जो यहाँ पे स्पेशलिस्ट है, तो हम उनके पास गए, उन्होंने दवा लिखा और मेरे जो मदर थे वो ठीक हो गए। तो मैं बोलूँगा ओके, अच्छी बात है। फिर मेरे को तीन चार लोग ऐसे ही बता देते हैं कि उनको भी, उनके भी घर में प्रॉब्लम आई थी या उनको प्रॉब्लम आई थी, तो वो उसी डॉक्टर के पास गए थे जिसके, जिस डॉक्टर के पास मेरा दोस्त गया था। तो अगर बाय चांस, अगर खुदा ना खास्ता कभी मेरे घर में ये प्रॉब्लम आती है, तो मैं किस डॉक्टर के पास जाऊँगा? आँखें बंद करके मैं उसी डॉक्टर के पास चला जाऊँगा जिसके पास बाकी सभी लोग गए थे। सिंपल सी चीज है। अब चाहे उसके बगल में उससे बड़ा डॉक्टर बैठा हो, लेकिन मार्केटिंग किसकी हुई है? उस डॉक्टर की हुई है, राइट। तो दोस्तों, चाहे आपके बगल में कोई भी बैठा हो, कोई भी कंपनी हो, आपकी मार्केटिंग है, लोग आपके पास आएँगे। सिंपल सी चीज है। आप गाड़ी कैसे लेते हो? जिस गाड़ी को आप सबसे ज्यादा चलते हुए देखते हो, जिस गाड़ी के बारे में आप सबसे ज्यादा सुनते हो, जिस गाड़ी के बारे में लोग सबसे ज्यादा बात करते हैं, यानी कि जिस गाड़ी के चर्चे सबसे ज्यादा हो रहे हैं, आप उसी को लेते हो। आप डिसाइड करते हो कि यार बाकी सभी ये ले रहे हैं, यानी कि इसमें कंप्लेंट कम आती है, इसकी सर्विस अच्छी से हो जाती है, इसके स्पेयर पार्ट्स आसानी से मिल जाते हैं, ये तेल कम खर्च करती है, ये थोड़ा सा हमें सस्ता पड़ता है, या हमारी ये आ, जो कमियाँ है उसको पूरा करता है, मेरे लिए ये ठीक रहेगा। आप उस गाड़ी को चूज करते हो। गाड़ी बिक तो बहुत सारी रही है, सभी अपनी अपनी पसंद के हिसाब से लेते हैं, राइट। जिस चीज के बारे में ज्यादा बात की जाती है उस चीज को लोग बेसिकली वहाँ पे पसंद करते हैं, उसके बारे में सुनते हैं, राइट। तो दोस्तों ये चीज आपको डिसाइड करती है कि आपको कहाँ पे जाना है।
जितनी ज्यादा टेस्टिमनीज होंगी उतना ज्यादा जो बिजनेस है वो आपका ग्रो होना शुरू हो जाएगा। कोशिश कीजिए ज्यादा से ज्यादा टेस्टिमनीज आप लोग निकालें, ज्यादा से ज्यादा वीडियोस आप लोग बनाएं, तो my dear friend आपका काम करने का जो तरीका है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा। कोई ज्वाइनिंग कर रहे हैं उसकी टेस्टिमनीज बनाइए, आज हमारे साथ ये पर्सन ने ज्वाइन किया है, ये यहाँ से थे, ये यहाँ से आए हैं, ये पहले ये काम करते थे, अब ये हमारे साथ Keva के साथ काम करना चाहते हैं और डेफिनेटली बहुत अच्छा काम हम यहाँ पे कर रहे हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक वीडियो बनाइए, डाल दीजिए। रोज की आप चाहे महीने में पचास ज्वाइनिंग कर रहे हैं लेकिन दिखा नहीं रहे हैं कि ज्वाइनिंग हो रही है, कोई बेनिफिट होने वाला है। आपकी टीम में महीने की हजारों ज्वाइनिंग होती है लेकिन दिखा नहीं रही है कि ज्वाइनिंग हो रही है, क्या बेनिफिट होगा उसका? एक एक ज्वाइनिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। कोई भी ज्वाइनिंग करता है उसको एक मतलब कि एक सेलिब्रेशन की तरह से दिखाना चाहिए कि आज ज्वाइनिंग हुआ है। लोग क्या कहेंगे, यार इस टीम में तो बहुत ज्वाइनिंग हो रहा है, इस कंपनी में तो बहुत ज्वाइनिंग हो रहा है, हम रोज देख रहे हैं कितना ज्वाइनिंग हो रहा है, नए नए लोग आ रहे हैं, तो चर्चा किसकी होगी? आपकी होगी। टेस्टिमनीज फ्रेंचाइजी पे, अगर फ्रेंचाइजी पे आपका तुलसी ड्रॉप भी बिक रहा है उसकी वीडियो बननी चाहिए। एक सिंगल प्रोडक्ट भी बिक रहा है, कोई पर्सन आपकी दुकान पे आके खड़ा भी हो रहा है, उसकी वीडियो बननी चाहिए, फेसबुक पे आनी चाहिए। आपको कोई रिजल्ट मिल रहा है उसका वीडियो बनना चाहिए, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे, सब जगह पे वो दिखना चाहिए। जितना ज्यादा दिखेगा उतना ज्यादा बिकेगा। बिल्कुल सिंपल सी चीज है, कभी भी इसको आजमा के देख लीजिएगा। जिस चीज के चर्चे सबसे ज्यादा होंगे वो चीज सबसे फेमस अपने आप होनी शुरू हो जाएगी, राइट, रिजल्ट के साथ। So thank you so much ladies and gentleman, और मैं आशा करता हूं कि ये जो सेशन है, एक शॉर्ट सेशन आपको इंफॉर्मेटिव लगा होगा और आपको समझ में भी आ गया हो। मुझे लगता है कि आज मेरी जो आवाज है वो आपको समझ में आ चुकी होगी, क्योंकि थोड़ा सा गला खराब है, लेकिन होप I hope मैंने ट्राई किया है कि आप सभी को आराम से समझ में आ जाए ये जो चीजें हैं। तो thank you so much ladies and gentleman. और आज ये तो इस साल का आखिरी दिन है, राइट, इसको एंजॉय कीजिए। कल का जो दिन है my dear friend, कल का जो दिन है, नए साल का जो दिन है वो जबरदस्त होना चाहिए आपके लिए। जो नया साल है वो बहुत ही शुभ होगा, राइट। फिर से मिलेंगे, मुलाकात होगी। और दोस्तों साल का आगाज धूमधाम से होना चाहिए।
राइट। तो कोशिश कीजिए अपनी टीम के साथ बैठ के नए साल की प्लानिंग शुरू कीजिए और डेफिनेटली आपका दिन, आपका साल जो है वो बहुत ही जबरदस्त होगा। So wish you a very very happy new year in advance ladies and gentleman. आज सुबह का और साल का ये जो आखिरी दिन है, क्योंकि आज रात के 12 बजे तक हमारा जो लकी ड्रॉ में आप शामिल हो सकते हैं, आज आखिरी दिन है। अपनी टीम से चेक कीजिए, 2000 सेल्फ आईडी पे हमने सिर्फ 2000 बीपी करने हैं और आप लकी ड्रॉ में शामिल हो सकते हैं, राइट। क्योंकि आज वो लास्ट डे है लकी ड्रॉ में शामिल होने का। कोशिश कीजिए आपकी टीम से ज्यादा से ज्यादा लोग इसमें शामिल हो सके, क्योंकि बेनिफिट आपको मिलेगा, पांच हजार रुपए का कैश रिवॉर्ड जो है वो आपको मिलेगा, right. So thank you so much ladies and gentleman, और wish you a very very happy new year in advance. और आज का इस साल का ये आखिरी दिन है, ये भी हम धूमधाम तरीके से आज इसको विदा करेंगे। तो जल्द ही मुलाकात होगी, फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much.